नमस्कार, मेरा नाम है सुरेंद्र सिंह और आप देख रहे हैं SM NEWS. आज हमारे साथ वो हैं जो किसी तारीफ और नाम के मोहताज नहीं है, शांति स्वरूप बाबू जी। शांति जी, आपका हमारे चैनल में स्वागत है।
बहुत बहुत धन्यवाद आपका भाई सुरेंद्र जी।
आपकी बहुत सारी किताबें आती हैं, बाबा साहब के ऊपर बहुत सारी किताबें आती हैं। सिर्फ एक बड़ा छोटा सा सवाल है कि जो भी भक्ति में लीन रहते हैं, प्रभु की भक्ति में लीन रहते हैं वो लोग, लेकिन उनके ऊपर जब भी कोई अपराध या वो किसी विपदा में आते हैं तो बाबा साहब डॉक्टर बी आर अंबेडकर के चरणों में आते हैं और क्यों नहीं जाते वो अपनी प्रभु की शरण में, जिनसे अपना सभी चीज़ वापस ले सकें।
देखिए, ये व्यवस्था का प्रश्न है। व्यवस्था ऐसी बना दी गई है इस देश में कि आम आदमी को बिल्कुल दिमाग उनका हैक कर दिया गया है।
जी।
प्रचार कर करके, प्रचार कर करके, प्रचार कर करके ये बता दिया कि वहाँ जाके नाग रगड़ोगे तो तुम्हारी ये मन्नत पूरी होगी, वहाँ इतने व्रत रखोगे तो तुम्हारी ये मन्नत पूरी होगी, फला मंदिर में जा कर के ये चढ़ाओगे तो ये मन्नत पूरी होगी। और वो बेचारी जनता को इस काबिल कर दिया कि वो कुछ निर्णय ले नहीं पाती कि ये जो प्रचार कर रहे हैं इसमें कुछ तथ्य भी है या नहीं है। असलियत तो ये है कि बाबा साहेब डॉक्टर अंबेडकर ने वो कमाल कर दिखाया कि वो ज़माना लद गया। अब अब इनके घर में कितने साधु जा रहे हैं जेल में, देख रहे हैं ना?
जी।
अरे तुम्हारे में इतनी शक्ति है, तुम्हारे इतने सारे देवी देवताओं में इतनी शक्ति है, तुमने इतने अभिशाप तुम देते हो, वरदान तुम देते हो, उसमें अगर शक्ति है तो भैया तुम जेल में क्यों जाते हो? ये बाबा साहेब डॉक्टर अंबेडकर ना होते तो इन साधु संतों को जेल में जाने का प्रावधान कभी न मिलता। यही कारण है जो बाबा साहेब डॉक्टर अंबेडकर को गाली दी जाती है, उनकी मूर्ति तोड़ी जाती है, मगर बाबा साहेब डॉक्टर अंबेडकर दुनिया के उन सबसे मजबूत महापुरुषों में से हैं। तुम जितनी उनकी मूर्ति तोड़ोगे उतनी ही बड़ी शक्ति के रूप में वो उभर के आते हैं। अभी एक चिन्मयानंद जी गए ना जेल में, कल गए हैं ना जेल में, किसने भेजा उनको जेल में?
जी।
किसी देवता ने नहीं भेजा, किसी मंदिर ने नहीं भेजा, किसी व्रत त्योहार ने नहीं भेजा, उनको किसने भेजा? संविधान ने भेजा। इसीलिए ये लोग हमारे संविधान को, बाबा के संविधान को, दुनिया के सबसे बड़े संविधान को, दुनिया के सबसे कल्याणकारी संविधान को गाली देते हैं। इन मंदिरों में कुछ नहीं रखा। मंदिरों में एक वर्ग विशेष की कमाई का इंतजाम है बगैर मेहनत किए, और वो बगैर मेहनत किए सबसे ऊंचा, और जो अपनी जान हथेली पर रखकर गटर में उतर के अपनी जान पर खेल जाता है, मेहनत करके खाता है, तो मैं सेहतमंद रहने के लिए इस सारे शहर की सफाई करके जीता है, वो नीचा। ये अनर्थ नहीं होना चाहिए। अमेरिका की व्यवस्था यहाँ लागू होनी चाहिए कि जिसके काम करने से स्वास्थ्य को सबसे ज़्यादा खतरा, उसको वहीं पर उतना सबसे ज़्यादा मुआवजा यानी कि वेतन। हमारे देश में नहीं, जो काम नहीं करता उसको दुनिया भर की दौलत।
आप देखते हैं ना, व्हाट्सएप आते हैं, ओ कितने नोटों का ढेर लगा है, और बेचारा जो अपनी जान पर खेल के दो जून की रोटी कमा के खाता है, उसकी जान पर हमेशा संकट रहता है, जगह जगह अपमानित होता है। मॉब लिंचिंग का भी वही शिकार, और ये मॉब लिंचिंग से ज़्यादा खतरनाक कांवड़, वो कांवड़ का भी शिकार। तो आज बाबा साहेब डॉक्टर अंबेडकर के संविधान में और इन देवी देवताओं से मन्नत मांगने में क्या अंतर है, वो इस साफ स्पष्ट है। मुझे आप एक बात बताओ, मैं कोई भी मंदिर में चलो, मैं चलने को तैयार हूँ, और मैं जो मन्नत मांगूं भैया, मुझे ये नहीं कि खाली हवा में मन्नत में गए, नगद चाहिए, नगद चाहिए। या तो मुझे नौकरी का अपॉइंटमेंट, तो कहते ना यहाँ जा कर के नौकरी लग जाती है, अपॉइंटमेंट लेटर चाहिए, झांसा नहीं चाहिए। झांसे का जमाना जा रहा है, विज्ञान का जमाना, संविधान का जमाना आ रहा है। तो आज मैं किसी के भी साथ चलने को तैयार हूँ, मगर संविधान को आज आजमा के देख लो। कोई कितना ही बड़ा शंकराचार्य हो, कितना ही बड़ा साधु हो, वो जो पांच शील हैं बुद्ध के बताए हुए, उनमें से किसी भी शील का उल्लंघन करके दिखा दे और वो साबित हो जाए, सीधा जेल में जाएगा। और जब जेल में जाएगा तो कोई उसको देवी देवता बचाएगा नहीं।
याद नहीं।
कितने बाबा अंदर गए हुए हैं, कितने बाबा अंदर गए हुए हैं। मेरे समाज के लोगों, बहुजन समाज के लोगों, अगर देवी देवताओं में कुछ जान होती, उनमें कुछ करामात होती, तो उनके नाम का धंधा करने वाले जेल में ना होते। इसलिए अपनी शक्ति को पहचानो। आप बड़ी ईमानदारी से, बड़ी मेहनत से कमाते हैं, अपनी कमाई का पैसा फजूल के लोगों पर मत लुटाओ। वो पैसा जब इनके पास जाता है, फिर वही पैसा हमारा अत्याचार, हमारा शोषण, हमारे साथ हक तलफी करने के काम आता है। आप अपना भविष्य संभाल के रखें, अपनी कमाई का पैसा अपने बच्चों के भविष्य पर लगाएं। और मंदिर में अगर जाएं तो भैया पैसा मत चढ़ाना वहाँ, पैसा तो बड़ी गंदी चीज़ है, मुंह में भी आदमी रखता है, टॉयलेट में भी गिर जाता है, लोग उसको थूक भी लगा के नोटों को गिनते हैं। तो वो पैसे मत चढ़ाना किसी भी मंदिर में। चढ़ाना तो क्या चढ़ाना, फूल चढ़ाना, इसके अलावा और कुछ नहीं। तो आज संविधान महान है, देवी देवता, आशीर्वाद, अभिशाप ये सब बेकार हैं, यह साबित हो चुका है। धन्यवाद। जय भीम, नमो बुद्धस।
धन्यवाद धन्यवाद साहब। Thank. अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें और घंटी का बटन बिल्कुल भी दबाना ना भूलें ताकि सभी लेटेस्ट खबरें पहुंच सकें आप पे सबसे पहले।